पंजाब के लुध्याना की सेंट्रल जेल में बड़ा बवाल हो गया यहाँ पर पुलिस और कैदियों के बीद जड़प हो गई जिसके बाद पुलिस को हालात पर काबू पाने के लिए हवाई फाइरिंग तक करनी पड़ी और इसमें कुछ कैदी घायल भी हो गए कैदियों और पुलिस के बीच हुई इस जड़प में इसे भी संदीप वढ़ेरा भी घायल हो गए है बताया जा रहा है कि जेल में दो गुटों के बीच जड़प हो गई थी उसके बाद पुलिस बचाव करने पहुची तो कैदियों और पुलिस के बीच में छड़प शुरू हो गई कुछ कैदियों ने जेल को तोड़ने तक की कोशिश की और बाहर भागने लगे लेकिन उन्हें तुरंट दबोश लिया गया यहां तक की कैदियों ने जेल में आग तक लगा दी इसी वजह से एहतियाद के तोर पुलिस को फाइरिंग करनी पड़ी और तनाव पून स्थिती को देखते हुए में गेट को बंद कर दिया गया और सुरक्षा को और मुस्तैद करना पड़ा बता दे कि लुधियाना की इस जेल में करीब 2000 से जादा कैदी बंद है जिनमें कई कैदी जगन्य अपराद के आरोप में भी बंद है बहराल अभी जेल में सुरक्षा बढ़ा दी गई है और कई बड़े हधिकारी मौके पर पहुँच गए है अरभी सिगाजी करनी कीषित ओर रही धर नहीं क्युक्त जटक ज़ए आसी, शारे बंदेरे ...